नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज आपके लिए बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आया हूं जो कि डायरेक्टली निकल के आ चुकी है डीआरडीओ की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, डीआरडीओ की तरफ से लेटेस्ट नोटिफिकेशन आउट किया गया है, जिसमें सबसे अच्छी बात है किसी तरह का आपका कोई एग्ज़ाम नहीं होना है, ना ही कोई आपको फ़ी देनी होगी। सैलरी बहुत अच्छी रहने वाली है। इसके लिए अप्लाई करना आज ही स्टार्ट हो चुका है, आपको इसके लिए अप्लाई कर लेना होगा। कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, वो पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में मिलता रहेगा और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूं तो और बहुत सारी वैकेंसीज हैं जिनको आप हमारी वेबसाइट पर जाके चेक करके अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आपको गूगल में जाना है और वहाँ पर जाके टाइप करना होगा triple W dot Meet Academy dot in और फर्स्ट नंबर पर हमारी वेबसाइट आपको मिल जाएगी। वहीं से सारे जॉब रिलेटेड अपडेट्स आप ले सकते हैं और चेक करके अप्लाई भी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर और वहीं पर चल के बाकी की इन्फॉर्मेशन जो है आपके साथ शेयर करता हूं इस रिक्रूटमेंट के बारे में। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, ये जो नोटिफिकेशन आउट किया गया है ये डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च लेबोरेटरी की तरफ से आउट किया गया है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ डीआरडीओ के लिए, इसके लिए अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और इसके लिए विद इन थर्टी डेज़ आपको इसके लिए अप्लाई जो है वो करना होगा। ये डीआरडीओ जो है गवर्नमेंट का ही अदारा है, यहाँ पे जो डिफेंस के रिलेटेड इक्विपमेंट जो है बनते हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि यहाँ पे किसी भी तरह की कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं मांगी गई है, चाहे आप general, OBC, SC, ST, ex serviceman किसी भी कैटेगरी से हैं, कोई फ़ी आपको यहाँ पे पे नहीं करनी है। और यहाँ पे वैकेंसीज़ की बात करूँ तो सबसे पहली वैकेंसी आती है जूनियर रिसर्च, मतलब रिसर्च एसोसिएट की, आरए की है, जिसके लिए आपको सिक्सटी सेवन थाउजेंड सैलरी रहने वाली है, प्लस एच आर ए यहाँ पे आपको दिया जाएगा। यहाँ पे जे आर एफ की वैकेंसीज हैं जिसके लिए सैंतीस हज़ार पर मंथ आपकी जो सैलरी है, प्लस हाउस रेंट अलाउंस आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और ये दो तरह की वैकेंसी है जो कि आउट हुई हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, पैंतीस साल तक के कैंडिडेट जो है वो आर ए के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सैंतीस साल तक के जो कैंडिडेट हैं वो जे आर एफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन एप्लीकेबल है, बिल्कुल है, तीन से लेके पाँच साल तक की है। यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था कोई एग्ज़ाम नहीं होना है, तो आपकी यहाँ पे जो सिलेक्शन होने वाली है वो इंटरव्यू बेसिस पे आपकी सिलेक्शन यहाँ पे होनी है। और यहाँ पे अगर मैं क्वालिफिकेशन की ही बात कर लेता हूँ तो सबसे पहले रिसर्च एसोसिएट की बात कर लेते हैं, जिसके लिए आपने पी एच डी की हुई है रेलेवेंट डिसिप्लिन में, एम टेक की हुई है, तो आप इसके लिए अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। और जे आर एफ के लिए आपने पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री जैसे कि M S C electronics first division में की हुई है, ग्रेजुएशन आपने की हुई है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आपने की हुई है, इंजीनियरिंग की हुई है आपने, ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ आपकी जो एप्लीकेशन प्रोसीजर है उसके लिए उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म साथ में ही दिया हुआ है अप्लाई करने के लिए, तो आप चेक करके इसके लिए अप्लाई जो है वो कर सकते हैं यहाँ पे। तो इसके लिए लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं ऑलरेडी।
यहाँ पे मैंने आपको लिंक सारे दिए हुए हैं, चेक करके आप इनके लिए अप्लाई जो है कर पाएंगे। दोनों लिंक अलग अलग हैं, आर ए के लिए अलग से है, जे आर एफ के लिए अलग से हैं। यहाँ पे एक लोकेशन के लिए वैकेंसीज नहीं है, फिर से बता दूं अलग अलग लोकेशन वाइज यहाँ पे वैकेंसीज हैं, तो आप चेक करके इसके लिए अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे दिए हुए हैं। तो चलिए ये था आज का नोटिफिकेशन। अब मैं आपको मिलूंगा नए नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद जी।